नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल पर। और देखिए BHDLA 135 के क्वेश्चन पेपर एनालिसिस सीरीज में आपका स्वागत करता हूं। जून 2023 का बिल्कुल लेटेस्ट पेपर है। इसके बाद अभी तक केवल एक EXAM हो पाया है, दिसंबर 2023। उसका पेपर अभी साइट पर नहीं है, जैसे ही आ जाएगा उसका भी एनालिसिस सेशन हम आपके लिए जरूर लेके आएंगे। आज हम बात करेंगे Hindi भाषा का विविध प्रयोग, है ना। ये एक नया सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट आपको नॉर्मली फर्स्ट ईयर में देखने को मिलता है। Hindi भाषा के बहुत से इस्तेमाल होते हैं, उनमें से कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं, है ना। तो देखते हैं क्या है। 100 नंबर का पेपर आपका होने वाला है, 3 घंटे का आपका ये पेपर होगा। कोड आप मैच कर लेंगे, कोड क्या है आपका BHDLA 135। जो क्वेश्चंस मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा वही EXAM में आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो घबराना नहीं है और देखते रहना है। देखिए टोटल आपको 5 प्रश्न करने होंगे इसमें। निम्नलिखित में से किन्हीं 3 प्रश्नों को उत्तर देने हैं, किन्हीं 3 प्रश्नों के। पहला क्वेश्चन है देवनागरी लिपि। भाई आपको पता ही है देवनागरी लिपि क्या है। लिपि क्या होती है? किसी भी भाषा को लिखने का तरीका, है ना। भाषा को लिखने के तरीके को क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। देवनागरी लिपि किस किस भाषा में लिखी जाती है आप ही बताओ, किस किस भाषा में आप ही बताओ। Hindi भाषा को किस में लिखते हैं? देवनागरी लिपि में लिखते हैं। संस्कृत भाषा को किस में लिखते हैं? देवनागरी लिपि में लिखते हैं। तो ज़्यादातर भाषाएं जो हैं, बहुत सारी भाषाएं ऐसी हैं जो देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देवनागरी लिपि पे क्वेश्चन या तो टिप्पणी में आता है, आप एक आधा पेपर इसको उठाकर देखेंगे दिसंबर 2022 का, तो वहां पर आपको सेम क्वेश्चन टिप्पणी में मिलेगा। और यही सेम क्वेश्चन आपकी बार कितने नंबर में पूछ लिया, 20 नंबर में पूछा है। तो कहीं ना कहीं देवनागरी लिपि इज इंपॉर्टेंट। अगर आप इसके प्योर नोट्स चाहते हैं तो आप कहाँ जा सकते हैं? हमारे व्हाट्सएप नंबर पर जा सकते हैं, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, हमारे TELEGRAM CHANNEL पर भी मिल जाएगा। उस व्हाट्सएप नंबर पर आप क्या कर सकते हैं, इसके पेड नोट्स ले सकते हैं, फ्री नोट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। कहानी समझ में आई दोस्तों देवनागरी लिपि की? अब देखो ये तो हो गई देवनागरी लिपि। इसके बाद आता है आपका Hindi के प्रयोजन मूलक रूप की किन्हीं दो प्रयुक्तियों का विश्लेषण कीजिए। Hindi का कौन सा रूप, Hindi के कई रूप होते हैं, जैसे विविध प्रयोग की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर पूछा है प्रयोजन मूलक रूप, और उसकी बहुत सारी प्रयुक्तियों में से केवल कितनी प्रयुक्तियां बतानी है, दो प्रयुक्तियां आपको यहाँ पर बतानी है। ये एक टेक्निकल टाइप का क्वेश्चन है। मैं कहता हूँ ना, हर EXAM में बैलेंस बनाने के लिए कुछ क्वेश्चन हार्ड टाइप के रखे जाते हैं, इनके रिपीट की संभावना तो कम होती है, लेकिन ये आपके क्वेश्चन पेपर को हिला के रख देंगे। आपको ऐसा लगेगा इस क्वेश्चन को देखते कि मुझे इसमें कुछ भी नहीं आता। समझ में आया? लेकिन ऐसे क्वेश्चन से घबराना नहीं, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन है। हमें केवल इस सेक्शन में से कितने क्वेश्चन करने हैं, 3 करने हैं, मिलेंगे कितने, 5 से 6 क्वेश्चन। तो क्या जरूरत है हमें इस क्वेश्चन को वहां पर अटेम्प्ट करने की। लेकिन फिर भी अगर आप इसके बारे में बिल्कुल डीपली जानना चाहते हैं तो आप कौन सा क्लास में जा सकते हैं। लेकिन अगर प्रयोजन मूलक की बात करें तो मतलब Hindi भाषा का कहाँ पर इस्तेमाल होता है उसकी बात यहाँ पर नॉर्मली हो रही है। सूचना प्रौद्योगिकी, जो आपका IT sector है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का सेक्टर है IT sector, वहां पर भाषा का, कौन सी भाषा का, Hindi भाषा का बढ़ता प्रयोग किस प्रकार है। अब आप देखो जो आजकल समाचार पत्र हैं दोस्तों, क्या है आजकल जो आपके आजकल समाचार पत्र हैं उनमें Hindi भाषा का प्रयोग बहुत तेजी से बढ़ रहा है। इंटरनेट पर जितने भी इंटरनेट के आपके क्या है, इंटरनेट का सोशल मीडिया सेट है आपका, क्या लिख दिया मैंने, इंटरनेट। जो इंटरनेट चलती है जिससे आप कह सकते हैं जितना भी आपका फॉर एग्जांपल इंस्टाग्राम है, है ना, आपका फेसबुक है, आपका आपका व्हाट्सएप है, तो ये सब क्या है, ये सब ज़्यादातर आज के समय में हिंदी भाषा को भी क्या दे रहे हैं, प्रेफरेंस दे रहे हैं, ये बात आपको याद रखनी है। तो सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी हिंदी भाषा का बहुत बड़ा योगदान यहाँ पर माना गया है। समझ में आई आपको कहानी? चलिए, इसके अलावा विशेषण का अभिप्राय स्पष्ट करते हुए किन्हीं पांच विशेषणों को संज्ञा में बदलें। देखिए दो क्वेश्चन पूछे गए आपसे, यहाँ पर एक क्वेश्चन तो आपसे दस नंबर में ही पूछा गया है किन्हीं पांच विशेषणों को किसमें बदलना, संज्ञा में बदलना। आपको पता है संज्ञा की विशेषता बताने वाले जो शब्द होते हैं, सर्वनाम की विशेषता बताने वाले जो शब्द होते हैं, उन्हें हम विशेषण कहते हैं, इंग्लिश में इन्हें एडजेक्टिव कहते हैं। अब आपको बताना है कि विशेषण से संज्ञा किस प्रकार बनाई जाती है। जैसे एक विशेषण है, गुणवाचक विशेषण है अच्छा, मैं एक अच्छा लड़का हूँ, ये विशेषण है। मैंने इसमें आई लगा दिया या ई प्रत्यय लगा दिया और ई प्रत्यय से मैंने इसकी एक संज्ञा बना दी अच्छाई। अब अच्छाई अपने आप में एक स्थिति है, तो ये क्या हो जाएगा, ये एक अपने आप में क्या हो जाएगी, संज्ञा। क्योंकि किसी स्थिति को बताने वाले शब्द क्या होते हैं, आपके संज्ञा होते हैं। तो ऐसे आपको इसमें पांच एग्जाम्पल देने हैं और विशेषण की डेफिनेशन बतानी है और पूरे तरीके से इसके प्रकार वगैरह भी आपको समझाने पड़ेंगे, क्योंकि बीस नंबर का क्वेश्चन है, ये आपको ध्यान रखना है। समझ में आई कहानी? पांचवा क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर टिप्पणी करनी है। पहला है बैंकों में प्रयुक्त हिंदी, बैंकों में कहाँ कहाँ हिंदी का प्रयोग होता है, ये क्वेश्चन। अव्यय क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अव्यय पर क्वेश्चन आ सकता है, अनुतान पे क्वेश्चन आ सकता है, हिंदी प्रयोग और द्विभाषीकरण। आप एक बात बताओ, बैंकों में प्रयुक्त हिंदी है ना, और विद्यालय में प्रयुक्त हिंदी हर जगह अलग अलग हो सकती है, है ना। आपके आप कह सकते हैं कार्यालय में प्रयुक्त हिंदी, ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक, अव्यय जो है अपने आप में ग्रामर का क्वेश्चन है। हिंदी प्रयोग और द्विभाषीकरण, द्विभाषीकरण मतलब आज के समय आप देख रहे होंगे बायलिंगुअल का जमाना है। कैसा? बायलिंगुअल। बायलिंगुअल बोले तो दोस्तों एक ऐसा समय जहां पर हम इंग्लिश प्लस हिंदी को साथ में बोलकर चल रहे होते हैं, बायलिंगुअल चल रहे हैं आज के समय में हम, इसे द्विभाषीकरण कहते हैं। इसमें हिंदी का बढ़ता प्रयोग है, जबकि बढ़ता प्रयोग होना किसका चाहिए, इंग्लिश का। हिंदी तो हम पहले से बोलते थे, लेकिन आज के समय उसे मॉडिफाई किससे कर रहे हैं, इंग्लिश से करके चल रहे हैं। तो द्विभाषीकरण यानी दो भाषाओं को एक साथ इस्तेमाल करना, इस पर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, हिंट हिंट मैं आपको दूंगा यहाँ पर। इसके अलावा खंड सेकंड सारे प्रश्न इसमें आपको करने पड़ेंगे। क्वेश्चन नंबर छह देखिए, पारिभाषिक, निम्नलिखित में से किन्हीं पांच पारिभाषिक शब्दों का अर्थ स्पष्ट करना है। अधिनियम इंग्लिश में आपको पता है एक्ट कहते हैं किसी सरकार द्वारा। पारिभाषिक शब्द समझते हो आप, इस शब्द की पूरी एक एक्सप्लेनेशन आपको देनी होगी कि इसका मीनिंग क्या है। तो अधिनियम, सरकार द्वारा कोई भी पारित किया गया कानून क्या कहलाता है आपका अधिनियम, मान्यता प्राप्त। तो एक्ट यानी अधिनियम, अध्यादेश है ना, निविदा, प्रारूप, फॉर्मेट जिसे हम कहते हैं, संविदा, ऐसे बहुत से कठिन कठिन शब्द आपको देगा और कहेगा कि इसके पारिभाषिक शब्द, ये जो पारिभाषिक शब्द आपको देगा इनकी परिभाषा को आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करके चलना है। ऐसे बहुत से पारिभाषिक शब्द मैं आपको कराऊंगा। इसके अलावा ऐसे विनियम, विनियम मतलब दोबारा रेगुलेट करना किसी चीज को। चलिए निम्न निबंध रचना के बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए निम्नलिखित, आपको ये भी बताना है कि निबंध रचना के कौन-कौन से बिंदु होते हैं। जब हम कोई निबंध लिख रहे होते हैं तो हम कहीं से भी स्टार्टिंग करते हैं, कहीं भी एंड करते हैं, लेकिन बुक में पूरा एक इसका एक फॉर्मेट दिया हुआ है, उसके बेस पर आपको इनमें से किसी एक पर क्या करना है, निबंध लिखना है। जैसे विज्ञान और मानव जीवन, साइंस, आप कह सकते हैं साइंस एंड ह्यूमन लाइफ। तो आप देखिए ह्यूमन लाइफ को पूरी तरीके से आसान बना दिया है साइंस ने, तो इसके ऊपर लिख सकते हैं। या फिर आप Indian culture, the best topic आपके लिए क्या रहेगा, इंडियन कल्चर, जिसमें आप भारत की कलाएं, लोक कला वगैरह बता सकते हैं, भारत के डांसेस बता सकते हैं आप, भारत की क्या बता सकते हैं, त्यौहार बता सकते हैं, भारत के रीति रिवाज, परंपरा, बहुत सारी चीज़ें इंडियन कल्चर का हिस्सा बन जाती हैं। ठीक है, इस पर आप निबंध यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके अलावा किन्हीं पांच शब्दों के संधि विच्छेद आपको यहाँ पर करने, क्या करने दोस्तों, संधि विच्छेद करने। जैसे फॉर एग्जाम्पल रमेश है आपके पास, तो आपको पता है राम प्लस ईस, है ना, रमेश बन जाएगा। ठीक है, इसके अलावा प्रश्न प्लस उत्तर, प्रश्नोत्तर, प्रश्न प्लस उत्तर, प्रश्नोत्तर बन जाएगा आपका, है ना। सदा प्लस आनंद, सदानंद, और दुर प्लस उपयोग, दुरुपयोग, है ना। इसका कैसे बनेगा, दुह प्लस उपयोग क्या हो जाएगा आपका, दुरुपयोग हो जाएगा। विसर्ग हमेशा राम में कन्वर्ट आपका हो जाता है। समझ में आई आपको कहानी? तो ऐसे बहुत सारे शब्द आपको दिए जाएंगे। निही प्लस आशा, निराशा, है ना, उपरयुक्त, उप प्लस युक्त, उपरयुक्त। ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये क्वेश्चन पेपर यहाँ पर हमने एनालिसिस करा। ऐसी क्वेश्चन पेपर एनालिसिस सेशन के साथ हम आपके साथ जुड़े रहेंगे। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।